हाय एवरीवन, आइए आज के इस वीडियो में हम बिहार जनरल नॉलेज क्वेश्चंस आज के इस वीडियो में कवर करने वाले हैं, जो कि आपके बिहार स्टेट लेवल के अलावा सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए बेनिफिशियल होने वाला है। ठीक है, ये मेरा Part-10 है। इसी तरह मैंने जितने भी प्रीवियस पार्ट मैंने कंप्लीट किए हैं उन सभी का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक प्लेलिस्ट के रूप में प्रोवाइड कर दिया जाएगा। ओके, तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, कर्नाट वंश का अंतिम शासक कौन था? ओके, तो कर्नाट वंश का अंतिम शासक कौन था ये आपको बताना है। यहाँ पे फोर ऑप्शंस दिए हुए हैं, तो इनका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, हरि सिंह। ठीक है, हरि सिंह यहाँ पे होगा। ठीक है, हरि सिंह जो थे ये कर्नाट वंश के अंतिम शासक थे। ठीक है, Hari Singh option number B correct answer हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, रामधारी सिंह दिनकर का जन्म बिहार में कहाँ पर हुआ था? बिहार के किस स्थान पे हुआ था? ठीक है, तो रामधारी सिंह दिनकर का जो जन्म हुआ था ये मुंगेर के समरिया में हुआ था। ठीक है, मुंगेर के समरिया नामक स्थान पे हुआ था। ठीक है, तो option number C correct answer हो जाएगा समरिया। ठीक है, जो कि मुंगेर में है। ठीक है, नेक्स्ट है, त्रिपिटक किसकी धार्मिक पुस्तक है? ओके, किसकी धार्मिक ग्रंथ है? ठीक है, तो त्रिपिटक जो है ये बौद्ध धर्म का जो है धार्मिक पुस्तक है। ओके, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा बौद्ध धर्म। ठीक है, नेक्स्ट है, कौटिल्य की पुस्तक अर्थशास्त्र किस विषय पर आधारित है? तो कौटिल्य द्वारा रचित जो है अर्थशास्त्र ये है ये है शासनकाल के सिद्धांत और अभ्यास पर ये आधारित है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी हमारे इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है, भारत की प्रथम राजधानी होने का श्रेय किसको प्राप्त है? तो भारत की प्रथम राजधानी होने का जो श्रेय जाता है वो पाटलिपुत्र को जाता है। ठीक है, तो option number B correct answer हो जाएगा पाटलिपुत्र। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मगध के परवर्ती गुप्त का मगध के परवर्ती गुप्त का संस्थापक कौन था? ओके, तो मगध के परवर्ती गुप्त के जो संस्थापक थे वो थे कृष्णगुप्त। कौन थे? कृष्णगुप्त जो थे ये थे मगध के परवर्ती गुप्त का गुप्त वंश का संस्थापक थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, विदेह राज्य का उल्लेख सबसे पहले किस ग्रंथ में है? ओके, तो विदेह राज्य का उल्लेख सबसे पहले यजुर यजुर्वेद ग्रंथ में किया गया है। ठीक है, तो option number B correct answer हो जाएगा यजुर्वेद। ओके, नेक्स्ट है, नालंदा में स्थित बड़ा गांव का पता किसने लगाया था? ओके, तो नालंदा में स्थित बड़ा गांव का पता लगाया था कनिंघम, कनिंघम नामक व्यक्ति ने पता लगाया था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, यूनानी दूत डाइमेक्स का आगमन मगध के किस शासक के दरबार में हुआ था? तो मगध के बिंदुसार बिंदुसार शासक के दरबार में हुआ था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त प्रथम का राज्याभिषेक कहाँ हुआ था? चंद्रगुप्त प्रथम का राज्याभिषेक जो हुआ था ये हुआ था पाटलिपुत्र में। कहाँ हुआ था? पाटलिपुत्र में हुआ था। ठीक है, नेक्स्ट है, मगध राज्य की आरंभिक यानी कि प्रारंभिक राजधानी कहाँ थी? तो मगध राज्य की आरंभिक राजधानी थी गिरिब्रज। गिरिब्रज जो थी ये मगध राज्य की आरंभिक यानी प्रारंभिक राजधानी थी। ठीक है, नेक्स्ट है, मगध साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक कौन था?
तो मगध साम्राज्य का वास्तविक जो संस्थापक था वो था शिशुनाग। ओके, शिशुनाग जो था ये मगध साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक माना जाता था। ठीक है, नेक्स्ट है बज्जी संघ में कितने गणराज्य निहित थे? ओके, यानी कितने गणराज्य आते थे? तो इसमें टोटल आठ गणराज्य निहित थे। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा आठ। ठीक है, नेक्स्ट है पाटलिपुत्र पर डेमेट्रियस डेमेट्रियस का आक्रमण कहाँ हुआ था? ओके, ये कब हुआ था ये आपको बताना है। ठीक है, तो ये जो हुआ था ये हुआ था एक सौ पचासी ईसा पूर्व हुआ था। ठीक है, पाटलिपुत्र पर डेमेट्रियस का आक्रमण कब हुआ था? एक सौ पचासी ईसा पूर्व में हुआ था। ठीक है, जरासंघ की राजधानी कहाँ थी? तो जरासंघ की जो राजधानी थी वो थी राजगिरी में। ठीक है, जरासंघ की राजधानी कैपिटल कहाँ थी? राजगिरी में थी। ठीक है, नेक्स्ट है किस मौर्य शासक ने किस मौर्य शासक ने कलिंग पर विजय प्राप्त की थी? किस मौर्य शासक ने कलिंग पर विजय प्राप्त की थी? तो वो था अशोक। अशोक शासक ने कलिंग पर विजय प्राप्त की थी। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा अशोक। ओके, नेक्स्ट है चंद्रगुप्त मौर्य ने मगध की सत्ता किसकी सहायता से प्राप्त कर ली थी? तो ये था चाणक्य। चाणक्य की वजह से जो है चंद्रगुप्त मौर्य ने मगध की सत्ता जो है प्राप्त कर ली थी। ठीक है, चाणक्य की सहायता से। ठीक है, मेगास्थनीज का पाटलिपुत्र आगमन कब हुआ था? ये पाटलिपुत्र कब आया था? तो ये तीन सौ पंद्रह ईसा पूर्व में आया था। मेगास्थनीज जो था पाटलिपुत्र कब आया था? तीन सौ पंद्रह ईसा पूर्व में आया था। ठीक है, नेक्स्ट है मगध महाजन पद की राजधानी कहाँ थी? मगध महाजन पद की राजधानी जो थी ये राजगीर में थी। कहाँ थी? मगध महाजन पद की राजधानी राजगीर में थी। ठीक है, नेक्स्ट है बिहार में दी टाइम्स ऑफ इंडिया का प्रकाशन कब हुआ था? तो बिहार में दी टाइम्स ऑफ इंडिया का जो प्रकाशन हुआ था ये हुआ था उन्नीस सौ छियासी में। कब हुआ था? नाइनटीन एटी सिक्स सेंचुरी में हुआ था, उन्नीस सौ छियासी में हुआ था। ठीक है, नेक्स्ट है बिहार का प्रथम हिंदी समाचार पत्र कौन सा था? तो बिहार का प्रथम हिंदी समाचार पत्र का नाम था बिहार बंधु। बिहार बंधु जो था ये बिहार का प्रथम हिंदी समाचार पत्र था। ठीक है, नेक्स्ट है भारत का सबसे बड़ा रेलवे पुल कौन सा है? तो भारत का सबसे बड़ा जो रेलवे पुल है वो है अब्दुल बारी पुल। अब्दुल बारी पुल बिहार का सबसे बड़ा पुल माना जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है हुएन सांग। ओके, चीनी यात्री था ये। हुएन सांग ने पाटलिपुत्र की यात्रा किस वर्ष की थी? ओके, तो ये क्या था? छः सौ छः सौ पैंतीस ईस्वी में, छः सौ पैंतीस ईस्वी में चीनी यात्री हुएन सांग ने पाटलिपुत्र की यात्रा कर ली थी। ओके, नेक्स्ट है भगवान बुद्ध ने ज्ञान की प्राप्ति कहाँ किया था? तो भगवान बुद्ध ने ज्ञान की प्राप्ति जो किया था ये बोध गया में किया था। कहाँ किया था जी? बोध गया में किया था। ठीक है, नेक्स्ट है मौर्य साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी?
तो मौर्य साम्राज्य की जो राजधानी थी वो था पाटलिपुत्र। कहाँ थी जी? पाटलिपुत्र मौर्य साम्राज्य की कैपिटल थी, राजधानी थी, ठीक है। बज्जी संघ की राजधानी कहाँ थी? तो बज्जी संघ की जो राजधानी थी वो थी वैशाली। वैशाली क्या थी? बज्जी संघ की राजधानी थी, ठीक है। नेक्स्ट है, प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन कहाँ हुआ था? तो प्रथम बौद्ध संगीति का जो आयोजन हुआ था वो राजगृह में हुआ था। कहाँ हुआ था जी? राजगृह में प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट है, हर्यक वंश का दूसरा शासक कौन था? तो हर्यक वंश का जो दूसरा शासक था, दूसरा वो था अजातशत्रु। अजातशत्रु हर्यक वंश का दूसरा शासक था, ठीक है। नेक्स्ट है, फाहियान चीनी यात्री, ये भी चीनी यात्री था। फाहियान भारत में किस राजा के शासनकाल में आया था? चीनी यात्री फाहियान ये जो है भारत में किस राजा के शासनकाल में आया था? तो चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में आने वाला था ये, ठीक है। चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में जो है भारत का ये यात्रा किया था फाहियान, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम बौद्ध संगीति का की अध्यक्षता किसने किया? तो प्रथम बौद्ध संगीति का जो अध्यक्षता किया था वो महाकश्यप ने किया था। क्या कौन किया था? महाकश्यप ने किया था, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए हमारे इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा, महाकश्यप, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, ओके। तो आज की इस वीडियो में मैंने bihar gk लेवल क्वेश्चंस कंप्लीट किए हैं, थर्टी क्वेश्चंस, ओके। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर देना। इसी तरह मिलते हैं part by part next video में, ओके। तो आज के लिए इतना ही, सो थैंक you.